हेलो क्लास फो स्टुडेंट तोड़ाइब टीच चेप्टर त्री चेप्टर त्री का ए जो है कंप्लीट हो चुका है आप लोग का और ये बी जो है आज हम दी कंप्लीट कराएंगे नाओ इंटिफाइब दफेबस नॉट इंडियन लेंडमार्क एंड राइट देयर नेम फर्स्ट है इस तूपीज एड़ स्पोर्ट वेयर बुद्ध गीप इस फर्स्ट सेर्मनों एड सार्नाथ यस्टु उस्थान पर है जहां बुद्ध्ध ने सार्नाथ में अपना पहला उप्देश दिया थत्व कहां है धमकुस्तूप सेकेंड है इस टेंपल इस एट हाइड और 3584 मिटर्स एंड डेलप्ड टू लॉड सीवा यह मंदिर 3544 मिटर की उचाई पर है और भगवान सीव को समर्पित है इस एड़ सोर्स आफ रिवर मं मंदाकनी इन उत्त्राखंड यह उत्त्राखंड में मंदा नदी मंदाकनी नदी के स्त्रोथ पर है यह मंदिर 3544 मिटर की उचाई पर है और भगवान सीव को समर्पित है यह उत्त्राखंड में मंदाकनी नदी के स्त्रोथ पर है तो यह जो है आपका केदारनाथ टेंपल य it is also called हर मंदिर साहिब इसे हर मंदिर साहिब भी कहते हैं इस फांडेशन वाज लेट बाइ इस फांडेशन वाज लेट बाइ मियान मीर इसे हर मंदिर साहिब भी कहते हैं इसकी निव मियान मीर एक मुस्लिम साहिब ने रखी थी और 604 में बनकर तयार हुई थी यह जो है क्या है यह कौन सा मंदिर है हमारा गोल्डन टेंपल है यह महाराजा सवाई जैसिंग द्वारा निर्मित वैज सालाव में से एक है इट इस एन आर्टिफीसल लेक इन चंडिगर्ड इट इस एक पापुलर टूरिस्ट प्लेस यह चंडिगर्ड में एक कित्रिम झील है यह एक लोगपुरिय परेटक स्थल भी है इसका जो है यह क्या है यह जंतर मंतर है इसको मैंने बताना इसको बताना भूल गई थी जो है और उसके बाद है देखिए लास्ट है आपका यह सिक्स नवर पर इट इस ए लेक इन स्री नगर वुडेन हाउस बोट और मेंस आप ट्रांसपोर्ट हीर यह स्री नगर के जील है यहां परिवन के साधन लकड़ी के हाउस बोट है ठीक है यह जो है चेप्टर थी का यह बी ह है ठीक है अब हम इसी में जो है अब हम आपको पेस्ट नंबर नाइन पेस्ट नंबर नाइन चेप्टर फोर जो है कंप्लेट करा देते हैं अंसर दो कोशन गिवन बिलो नीचे दिये गया प्रशनों को उत्तर दीजिए यू में चूज दा अंसर फ्रॉम दे हैल बॉक्स अंसर फ्रॉम दे हैल बॉक्स में अंसर दिया हुआ है अगर आपको जबॉत हो तो इससे जो आप अंसर कहें ले सकते हैं ठीक है इससे प्रतिक के रूप में किस पच्छी को चूना गया था यह है आपका फर्स्ट है जो है क्या है हमिंग बर्ड तो हमें आपके क्या फिल करेंगे हमिंग बर्ड कि इसकेंड़ वेर डेज़े पैलिकन होल्ड एट्स कैच पैलिकन अपनी पकड कहां रखता है पैलिकन जो है अपनी पकड कहां रखता है तो इसका अंसर है यह देखें इन इट्स बीक तो अंसर हम फिल करेंगे इन इट्स बीक ठीक है थर्ड नंबर पे वीच अफ फॉल्विंग इस नौट ए वाटर बर्ड निम्लिखित में से कौन जल पच्छी नहीं है तो अंसर है आपका ब्लू जा स्वाम और पेलिकन तो हम इसी पर टिक करेंगे थर्ड पे पेलिकन जो है हमारा जो है वाटर पच्छी नहीं है जल पच्छी नहीं है पोर नंबर पे वीच आप दा फॉल्मिंग बार्ड हैस अंली टू टोज निम्लिखित में से किस पच्छी के केवल दो पैल की उंगलियां होती है तो यह देखिए कोकैटो पैरट और ऑस्ट्रिस तो यह कोकैटो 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 टिक करेंगे हिप नंबर पे वेल आर आउन मोस्ट एक्टिव उल्लू सबसे अधिक सक्री कब होता है तो अंसर हमारा एट नाइट ठीक है शिक्स नंबर पे वाट इसे मेल डग कार्ड नर्बत्त को क्या कहा जाता है ड्रेक करते हैं क्या कहते हैं ड्रेक करते हैं अधिकांस कब उतर ठंडे छेत्रों में रहते हैं लिव इन कोल्ड रेजन्स तो यह ट्रू है या फॉल्स है तो यह फॉल्स है नेम दे बर्ड डाट कें फ्लाई बैकवर्ड उस पच्छी का नाम बताएं जो पीछे की और उड़ते हैं तो यह है आपका बैल डिगल कि यह आपका जो है फाइब याज चैप्टर फाइब कंप्रीट हो गया है इस कोशन असर को आप लंड कीजिएगा और अपने बुक को भी आप फिल कर लीजिएगा ओके यह दो जापका जोगर और गापका जैप्छी ओär स्वेश्या खिर का की जापका जार बाया तो यह जापका, इस अबीएगा जापका लगलिक साया जाएं जा आपका वहां जापका रॉष्टर टाइएब शहां एक यहां आपका क्रीएग्ड वाफार आपका